सावन का महीना है और सावन में खीर ज़रूर बनाई जाती है। तो कुछ लोग इसे चावल से भी बनाते हैं। आज चलिए बनाते हैं हम सेवई से खीर। सेवई से खीर बनाने के लिए ले लेते हैं एक पैन, उसमें डालते हैं एक चम्मच घी और अब इसमें डाल लेते हैं सेवैयाँ। तो ये इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाती है सेवैयाँ तो आप सेवई ले लें और इसे कुक कर लें। इसे हमें हल्का सा ब्राउन होने तक कुक करना है। ओवर कुक हमें नहीं करना है कि आप डार्क ब्राउन कर दें, ऐसा नहीं होना चाहिए। बस इसका कलर चेंज हो जाए तब तक के लिए इसे कुक कर लेते हैं सेवई को और एक साइड में रख देते हैं। अब यहाँ ले लेते हैं दूध तो फुल फैट दूध का यहाँ इस्तेमाल करना है, उसी से ये खीर बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती है। इनकेस आपके पास दूध फुल फैट वाला नहीं है तो आप नॉर्मल दूध भी ले सकते हैं, बस आप उसको बॉईल थोड़ा सा ज़्यादा कर लें। तो यहाँ क्योंकि ये फुल फैट दूध था तो यहाँ मैंने तीन कप दूध का इस्तेमाल किया है। अब जब अच्छे से दूध बॉईल हो जाए उसके बाद जो हमने सेवैयाँ तैयार करके रखी हुई हैं उन सेवैयों को इसमें ऐड कर देते हैं और इसे लगातार चलाते हुए हम थोड़ी देर के लिए एक बॉईल आ जाने देंगे। सेवई की खीर बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है और आज हम इसे थोड़ा सा यूनिक बना रहे हैं। तो अब ये अच्छे से बॉईल हो चुका है दूध के साथ सेवई, तो हम डाल देते हैं अपनी पसंद के अनुसार इसमें ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ मैंने थोड़ी सी बादाम की कतरन डाली है और थोड़े से काजू डाले हैं। अब यहाँ ऐड कर लेते हैं दूध की मलाई। ये इसी दूध को जो मैंने गर्म किया था उसी की मलाई थी। तो अब यहाँ आप अपनी पसंद के अनुसार कम ज़्यादा जितनी भी मलाई डालना चाहें वो डाल सकते हैं। मैंने दो चम्मच मलाई का यहाँ इस्तेमाल किया है। सेवई की खीर जब ठंडी हो जाती है तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, बस आप इस चीज़ का ख्याल रखें। तो यहाँ तीन कप दूध लिया है और उसमें इन सेवइयों को डाल के अच्छे से कुक हो जाने के लिए हमने छोड़ दिया है। तो अब एक साइड में दूसरे गैस पर मैंने इसे शिफ्ट कर दिया तो वहाँ पर जो हमारा खीर है वो बनकर तैयार हो रही है। अब चीनी को हम कर लेते हैं कैरेमलाइज्ड। आप चाहें तो सिंपली भी इसे डाल सकते हैं चीनी को, पर थोड़ा सा यूनिक फ्लेवर देने के लिए हम इस चीनी को कैरेमलाइज्ड कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने वन फोर्थ कप चीनी का इस्तेमाल किया है। आप चीनी को डाल दें और गैस की फ्लेम को लो रखें और उसके बाद इस चीनी को मेल्ट हो जाने दें। जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी उसके बाद ही हम इसे खीर में ऐड करेंगे। तो देखिए हमने जो चीनी डाली थी उसे थोड़ी सी जब मेल्ट होनी स्टार्ट हो जाए तो आप इसे कंटिन्यूसली हिलाते हुए तैयार करें। अब जब अच्छे से ये कैरेमलाइज्ड हो चुकी है तो हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देते हैं और उसके बाद इसमें डाल लेते हैं कैरेमलाइज्ड जो हमने किया हुआ है उसे इस खीर में डाल लेते हैं। अब लास्ट में डालेंगे इसमें इलायची पाउडर। तो आप अपनी पसंद के अनुसार इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल लें और जितनी गाढ़ी आपको खीर रखनी है उतनी गाढ़ी आप इस खीर को कर लें। और ये बिल्कुल रबड़ी जैसी लगेगी जब सेवई की खीर अच्छे से ठंडी हो जाएगी उसके बाद। तो आप इस तरीके से सेवई की खीर को बना सकते हैं। सावन के महीने में ये खीर बनाएं एंड एंजॉय।